और चली रुकरत एक बड़ी खबर का हात्रस से मिल रही है, प्रवच्चन के दौरान अच्वानक भगदर बच गई है, सैक्डो भक्त बेहोश हो गया है, बेहोश लोगों को अस्पताल पहुचाया गया है, सिकंद्रा राउ शेत्र के गाओ, फुल राई की घट्टा है, एक कारिकर्म चल रहा था हात्रस में, और इसी दौरान भगदर जैसी स्तिति, पैदा होती है, जिसमें भगदर के चलते कुछ लोगों के बेहोश होने के भी जानकारी मिल रही है, तो हात्रस से बड़ी खबर है, जहाँ पर प्रवच्चन के दौरान भगदर मच गया है, और इ हाला कि भगदर पैदा क्यों हुई थी इसकी भी जाच की जा रही है और साथी सभी लोग जो कि खायल हुए हैं या फिर भी होश हुए हैं उन सभी का अस्पताल में इलाज चारी है तो एक बड़ी खबर आपको बता रहे हैं प्रवचन का कारेकरम चल रहा था गाउं पुलरा का मामला है जोहां पर प्रवचन के दौरान अगَّ म कुरत पैदर उगल जारतानाज का शमकरी के साथ में सुमिठ चूड़ गये हैं पोन लाइन पर समघा था zo मैळित क्या है ये पूरा मामला विस्थार से बटाईया आक बढ़ेद क्यों पैदा हुए थी और साथी जो लोग भेहोश हुए थे उनके हेल्थ को लेकर क्या अपडेट है और देखें यहां आज जै भुली बाबा का प्रवचन का कारिक्रम था जो लगवाद 2-3 घंटे का कारिक्रम था उसमें उमी से जादा भीड उमर गई प्रवचन सुनने के लिए और वहां प्रवचन ददकारी मौके पर पहुंचे हैं और घायलों का उप्चार कराया जा रहा है आगे जो भी सूचने होगे हम आपको बताई जी बिलकुर सुमित और यह एक्स्क्रूसिफ तस्वीर हम देख पा रहे हैं जुसमें कई महिलाएं बेहोश इस्तती में नजर आ रही है और साथी सभी को फिलहाल अस्पताल में भरती करा दिया गया है और यह बताईए कि क्या किसी तरह की अफ़वा फैलाई गई थी मौके पर क्योंकि बड़ी संख्या में हम देख पा रहे हैं कि महिलाएं जो की बेहोश इस्तती में नजर आ रही हैं देखिए यह दरसल वहां अव्वा कर तो भी कुछ निकल के नहीं आया है मामला जो मामला जो मुझे पता चला है अभी उसमें यह निकल कर आ रहा है कि जो भत वहां पर उमड़े थे अचानक से जो वहां पर शिकॉर्टी लगी थी उन्होंना उनको एक जगे रोग दिया थ है या कोई गिराफ तारी अभी तर देखिए प्रशासन के अधकारी जलादकारी पुलिस अभी निकले हैं अभी पूरी गटना को एनलाइसिस किया रहा है प्रशासन द्वारा और अभी इसमें जो भी दोसी पाए जाएंगे उनके खिलाब प्रशासन सक्त कारवाई करेगा पिलाल प्रशासन के लिए प्रशासन के प्रावनिकता है जो गहल है उनको समय से उप्चार मिल सके और उनको जो है हॉस्पिटल तक पहुचाया जा सके लेकिन सुमित कितने दिन से ये कारिकरम चल रहा था इसके बारे में भी बताईएगा और साथी जिन लोगों की मौत पर ये आज ही कारिकरम का आयुजित किया गया था जिसमें बोलेवावगा वहां पर प्रवचन था प्रवचन में लाखों और हजारों की संख्या में संधालू और प्रवचन सुनने के लिए पहुचे थे आचानक से वहां पर बीड़ जादा होने की वेएसे बीड को एक ज लेकिन जब भी बड़ी संख्या में लोग इखटे होते हैं या कारिकरम होता है ऐसे में प्रशासन की तरफ से पुक्ता इंतजाम पहले से कर दिये जाते हैं तो क्या सुमित जब कारिकरम हुआ या प्रवचन का कारिकरम हुआ प्रशासन को उसकी जानकारी थे और क्या वो कि यह कारेखन के आयव जठी उनके त्वरा प्रशातन से अनुमति की जारी भी लेकिन जो संख्या आयुजच त्वरा प्रशातन को बताए गई थी उसे कहीं ज्यादा संख्या वहां पर पहुंची है और उसी की वैसे इकटना हुई है अला कि प्रशातन की वीज ना होती है सुमित क्या प्रिशासन की तरफ से अभी तक कोई भी जानकारी गई ये खटना अभी कुछ मिनट पहले की है जानकारी और अब कर अब नहीं किया गया है ठीक लेकिन जो जो कारिक्रम में महिलायं शामिल हुए थि उनसे वी अगर आपकी बातचीत हुई हो तो इनकी तरफ से जो चश्मदीद थे उनकी तरफ से क्या इसघटना को लेकर बताया गया谁 कि तरफ से कोई जानकारी दी गई कि कितने लोग थे जुनको अस्पताल पहुचाया गया या मरने वालों का आकड़ा कितना है अभी आकड़ा ओफिशल वर्जन नहीं आया है प्रसाथने गदकारी अभी मौके पर सबसे पहले उनकी लिए प्राप मिल सके और जो जब जहां त तरफ से अभी भी कोई भी आपड़ा जारी नहीं किया जाए ठीक है सुमीद आप नजर बनाये रखेगा अपडेट आपसे आगे भी लेंगे जानकारी देने के लिए बहुत शुक्रे आपका कि क्या वो सभी इंतजाम पहले किये गए थे जितनी बड़ी संख्या में लोग इखटा हुए थे इसके अलावा गर्मी से बचाप को लेकर क्या इंतजाम कारकरम में किये गए थे और साथी परमीशन की जानकारी मिल रही है कि प्रशासन की तरफ से परमीशन तो ली गई थ है कि क्या उत्ने पुक्ता इंतजाम पहले किए गए थे क्योंकि बहुत बड़ी संख्या में लोग प्रवचन सुनने के लिए पहुँँशने वाले थे और जो मरने वाले हैं वो क्या सभी हांतरेसके हैं या फिर जो दूर दूर से लोग पहुंचे हुए थे उन में से हैं शामिल है तो इन सभी पहलों पर पुलिस याज़ कर रही है और इसके अलावा थोड़ी दिर में जानकारी मिल रही है कि प्रिशासन की तरफ से भी ऑफिशली जानकारी दी जाएगी कि मरने वाले कहा के रहने वाले थे कितने लोग शामिल है और कितने लोगों को अस्पताल में भरती कराया गया है जुन्ता इलाज जारी है